हार के जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं, बोला तो shahrukh khan ने था, लेकिन इस्तेमाल किसी और ने कर लिया है। Prabhas की फिल्म salaar अनडाउटेडली 2023 के कैलेंडर का सबसे स्पेशल दिन होगा वो जब ये फिल्म थिएटर में फेस्टिवल बन के आएगी। लेकिन सच बोलूं, trailer देखने के बाद पूरे दो दिन लग गए थे मुझे वापस इस फिल्म पे भरोसा करने के लिए। जो एक्सपेक्टेशन थी KGF chapter 2 के बाद salaar के डायरेक्टर prashanth neel से, उन्होंने उसका लेवल काफी नीचे गिरा दिया था। लेकिन आज सिर्फ दो मिनट में ऐसा गेम बदला है कि यकीन मानो इस फिल्म को देखने के लिए कुछ भी करने को तैयार हूं मैं। salaar action trailer जैसा नाम वैसा काम, एकदम आउट ऑफ सिलेबस वाली चीज बनाई है। इंडियन सिनेमा बोलूं या फिर हॉलीवुड इंटरनेशनल लेवल कंफ्यूज्ड। जैसे KGF के बाद दिमाग में कोलार गोल्ड फील्ड का एक फोटो सेट हो गया है ना, ठीक वैसे आज खानसार की दुनिया दिमाग में बनना शुरू हो गई है। सबसे बड़ी शिकायत trailer 1 से prabhas के लुक को लेकर, उसको चुटकियों में खत्म कर दिया मास्टरमाइंड prashanth neel ने। पिछली बार सबने बोला था salaar prabhas की फिल्म तो नहीं लग रही, उल्टा पृथ्वीराज पूरा स्क्रीन टाइम छीन के ले गए थे। इस बार सब कुछ बदल चुका है। यकीन मानो बाहुबली के बाद पहली बार prabhas को देखकर वही पैन इंडिया चैंपियन स्टार वाली फीलिंग्स आ रही हैं। वो स्क्रीन प्रेजेंस जिसके सामने बाकी एक्टर्स फिल्म के छोटे बच्चे लगने लगते हैं, वो वापस आ चुका है। Prabhas का कमबैक तो अब शुरू होगा। salaar जो फील होना चाहिए इस नाम को सुनकर, आज पहली बार prabhas को देखकर वैसा ही महसूस हो रहा है मुझे सच में। फिल्म को जब अडल्ट सर्टिफिकेट मिला था तो कुछ लोग सोच रहे थे सिर्फ एवे ही फैशन के लिए salaar के मेकर्स ने ए सर्टिफिकेट पकड़ लिया होगा हाइप बनाने के लिए। लेकिन बॉस आज दो मिनट का एक्शन देखने के बाद समझ आ रहा है क्यों सेंसर बोर्ड चाहता है कि इस फिल्म को बच्चों से दूर रखा जाए। Prabhas का वो कॉन्फिडेंस वाला अवतार इस बैक सर, जिसके लिए इंडियन सिनेमा बिल्कुल रेडी नहीं है। ऐसे खतरनाक एक्शन सीन्स बनाए हैं जो थिएटर को स्टेडियम में बदल देंगे। Prabhas का ट्रांसफॉर्मेशन जबरदस्त लग रहा है इस बार। एक वो नॉर्मल सीधा साधा कॉमेडी वाला साइड भी दिख रहा है, तो दूसरी तरफ मोस्ट वायलेंट मैन क्यों बोला गया वो भी समझ आ रहा है। एग्री करना पड़ेगा आपको, काफी टाइम बाद prabhas की परफॉर्मेंस में इतना वेरिएशन देखने को मिल रहा है जिसका इंतजार पब्लिक को बाहुबली के बाद से ही है। और सोचो जब ये न्यूक्लियर बॉम्ब prashanth neel जैसे जीनियस के हाथों में आएगा तो बॉक्स ऑफिस पर ऐसा ब्लास्ट होगा जिसके सामने वर्ल्ड वॉर भी शर्मा जाए। Prashanth neel को नंबर वन डायरेक्टर क्यों बोला जाता है? किसी नॉर्मल सीन को लार्जर देन लाइफ बना के प्रेजेंट करने में उसका सबूत ये trailer नंबर 2 साफ-साफ देता है। सबसे बेस्ट चीज़ मुझे trailer देखने के बाद ये लगी कि salaar एक सिंपल एक्शन थ्रिलर नहीं होने वाली जो सिर्फ मारपीट के दम पर पब्लिक को खुश करती है। salaar 100% एक स्ट्रॉन्ग स्टोरी ड्रिवन सिनेमा होने वाला है, जिस तरीके से एक फ्लैशबैक कहानी सुना के trailer को शुरू किया गया। अंदर बहुत सारा सस्पेंस, मिस्ट्री और ज़बरदस्त धोखेबाजी का गेम होने वाला है जो ऑडियंस का दिमाग हिला के रख देगा। पृथ्वीराज ने एक इंटरव्यू में खुद बोला है, salaar की कहानी famous Hollywood show Game of Thrones के जैसी टेढ़ी मेढ़ी होने वाली है। और जिस लाइन के साथ trailer 2 को खत्म किया है, दो दोस्त जो कट्टर दुश्मन बन गए, बॉस salaar पार्ट 2 का इंतजार अभी से शुरू कर दिया है मैंने। थोड़ा और एक्साइटमेंट चाहिए ना आपको अगर, तो मेरा एक दूसरा वीडियो देखना जो salaar का कनेक्शन बाहुबली के साथ कैसे है वो समझाता है। 100% गारंटी देती हूँ दिमाग हिल जाएगा आपका उस वीडियो को देखने के बाद। और देखो नील साहब चाहे कुछ भी बोल दें, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं इस कहानी का कोई लिंक केजीएफ के साथ तो पक्का जुड़ा है। Rocky the monster plus dinosaur Salaar, ये जोड़ी 101% साथ आएगी, इस बात का यकीन है मुझे। trailer 2 के बाद और ज्यादा चाहती हूँ मैं कि ये फेस ऑफ हो जाए किसी भी तरह, पूरा इंडियन सिनेमा बदल जाएगा। देखो कोई कुछ भी बोले, salaar का सेकंड trailer सच में वही चीज़ है जिसकी एक्सपेक्टेशन लोग ओरिजिनल trailer के साथ जोड़कर बैठे थे। एकदम टॉप लेवल का प्रेजेंटेशन है इस बार। prabhas फ्रंट से लीड कर रहे हैं, पूरा गेम डोमिनेट कर रहे हैं और prashanth neel magic full power में है। अब अगर ये सेम चीज़ दो मिनट की जगह दो घंटे में कन्वर्ट हो गई तो बॉस के जी एफ टू के बॉक्स ऑफिस नंबर तो कुछ भी नहीं थे। salaar ऐसा पागलपन लेकर आएगी थिएटर्स में जिसके सामने हजार करोड़ की फिनिश लाइन दूसरी फिल्मों के लिए वो prabhas के लिए रेस स्टार्ट करने जैसा होगा। बूम। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको Instagram पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.